राजना खेडुतों माटे खुश खबर छे चौमासा नेलेई ने आगाही करवा मावी छे तेमुझ जब 15 जून पहला गुजरात मा बैसी शके छे चौमासू 12 जून वचे गुजरात मा चौमासू बैसवानी पूरे पूरी शकेता छे राजना खेडुतों माटे हाँ सारा समचार बारती पंदर जून वचे गुजरात मा चौमासू बैसी शके छे आने वाले दिनों के लिए जो गुजराती स्टेट के लिए फोरकास दिया गया है डे बन से लेकर डे सेवन तक गुजरात रिजन पे आइसोलेटेट प्लेसेज पे लाइट टू मॉडरेट रेन होने का पुर्वान मान दिया गया है और सौराष्टर रिजन में day 3, day 4, day 5, day 6 और day 7 में light rain होने का पुरवान मन दिया गया है जहां पर isolated places पे light rain होने का पुरवान मन दिया गया है day 1 और day 2 के लिए जो डिस्टिक है जहां पे light rain होगा वो डिस्टिक है वलसाड नोसारी, डांग, दमन, दादरानगर हवेली, दाहोद और छोटा उदेपूर, दाहोद चुटा उदेपूर, वलसाड नोसारी, डांग, दमन, और डी डी अनेच है, और दे धित्री की बात करेंगे, जहां पर अइसलेटेट्ट प्लेसेश greater पलेसेश पर लाइडरेन होने का पुर्वान वन दिया गया है वो डिस्टिक है पंच महल दाहोद छोटा उदैपूर नर्मदा और वलसाड नौसारी डांग दमन डिडियन अच्छे और डेफोर की बात करेंगे तो डेफोर में गुजरात रीजन के सारे डिस्टिक कबर हैं जहां पे लाइट से पुर्मान वन दिया गया है वो है गांधी नगर अरावली खेडा आहमदाबाद आनंद पंच महल दाहोद और महिसागर और डेफाइब के बात करेंगे तो डेफाइब में जहां पे लाइट टु मौडरे ट्रेजन होने का पुर्मान वन दिया गया है उसमें गुजरात री जिन के सारे डिस्टिक कबर हैं जहां पे लाइट टु मौडरे ट्रेंग होने का पुर्मान दिया गया है और सवराष्ट और कच्छ रीजन की बात करेंगे तो डे वन और डे टू में सवराष्ट और कच्छ रीजन ड्राई रहेगा और डे थ्री में आइसलेटेट प्लेसे लाइट रेन होने का पुर्मानमन दिया गया है और जो डिस्टिक है जहां पर लाइट रेन होने का पुर्मानमन दिया गया है सवराष्ट रिजन के लिए वह है अम्रेली भावनगर गीर सोमनात दिव और डे फोर के लिए जूनागर अम्रेली भावनगर गीर सोमनात और 6 में जो डिश्टिक है जहां पे लाइट रेन होने का पुर्मानवन दिया गया है वो डिश्टिक है राजकोट, पोरबंदर, जूनागर, अमरेली, भावनगर, द्वारका, गीर, सोमनात, बोटा, दिव और डे 7 में सौराष्ट और कच्छ रिजन में आइसलेटेट जिले कबर है डे 7 के लिए और थंडर्स्टार्म की वार्निंग दी गई है डे 1 से डे 5 में गुजरात रिजन के लिए और डे 3 से डे 5 के लिए सौराष्ट रिजन के लिए थंडर्स्टार्म की वार्निंग दी गई है जिसमें जिस टाइम थंडर्स्टार्म होगा उस टाइम विन्ड की स्पीट 30 से 40 किलो मेटर परावर के बीच में होने का पुर्वान भान